हेलो स्टूडेंट आज शुरू करेंगे हम इस वीडियो में अभिकिरिया वेक किताब पर निरुबर करता है अब जानते हैं कि कोई भी अभिकिरिया मैक्सिमम जेंडरली 99% ताप पर ही होती यानि गरम करके ही कराई जाती है कि अभिकिरिया मैं खाना भी बनता है हर आपके घर में जितना भी नहीं घृट तो वह किआ जाता है तो वह गरम करकी ही किए जाता है तो इसका वेग भी ताप पर निरुबर करेंगा अभिक्सिमम बढ़े गए घंट लेकिन अधिकतर बढ़ता है और हो सकता एकाथ परसेंट ताप पनिर्वन नहीं भी करते हूं तो यह पाया गया कि ताप बढ़ाने पर बढ़ता है और यह भी देखा गया है कि 10 डिगरी ताप बढ़ाने पर अभी किरिया का वेग दुगुन्ना हो जाता है अब उसे बात को मैं लख देता हूं कि यहां पर हमने लिख दिया कि बहुत सी अभी ब्रावर हो जाता है कभी कभी कंडिशन में मानने की स्थितियों में इसलिए वेग कहें चाहिए वरोबर टो घ्क किया हो जाता है द главart अब बात पर कोज़ीए अब यहां पर है इसके लिए एक संबंद दिया अरवी श्यमार करकिय। तो अब जानेंगे हम लोग आरहेनियस समीकरण के बारे में, आरहेनियस बैग्यानिक है, इसलिए इनी का नाम पे रखा गया है समीकरण का नाम, आरहेनिस ने किया क्या, याविक्रिया का वेग याविक सिरांग के, और उसका ताप टी, इसके बीच एक संबंद बनाया, इस त तो में कितना बढ़ता है, या कैसे अविक्रिया का वेग ताप पर निर्वर करता है, इसको दिखाने के लिए आरहेनियस नेक समीकरण दिया, तो समीकरण दिख लेते हैं, फिर उसका बाद में उत्पत्ती भी दिखेंगे, कैसे वो उत्पन हुआ है, तो इसी बात पर होता है, जितना मात्रा में टील लीजिएगा, टी का मतलब इतना मान लीजिएगा, उतना आपको के का मान मिलता चला जाएगा, तो मात्रा के अधार पर उन्होंने संबंदे निकाला है, तिक के बराबर a into eb power minus ea बटा आल, के क्या है वेग इस्तिरांग, जो कि आप जानते रख देंगे, यह क्या है, सक्रियन उर्जा, थोड़ा सब इसको बता जेता हूं, कि यह ऐसी उर्जा है, जो अभी किरिया में भाग लेने वाले आविकारा को सक्रिय कर देगा, इसके बार में डिटेल में आँगे देखेंगे इसी वीडियो में, फिर आर क्या है, गैस निय में रहेगा, अटी, टेंपरेचर है, तापमान, इसको केलिविन मिले सकते हैं, जिगरे में भी दिया हो सकता है, लेकिन जालतर केलिविन में ही यूज करते हैं, ठीक, यह हो गया, अब हम लोग इसका उत्पत्ती देखेंगे, यह आया कैसे है, ठीक, तो एडिंग लगाते ह आरेनियस शमिकरन की विद्पत्ती, डेरिवेशन, अब इसका कैसे किया जाता है विद्पत्ती, किताबों में नहीं दिया है, और जल्दी मिलता भी नहीं, इसका विद्पत्ती, लेकिन मैं बता जाता हूँ, परिशा में जब कहें, तभी आप इसको हल कीजिएगा, नहीं क सब्सक्राइब कौन सा दो देवाला नहीं आधे दो वाला नहीं यहां को कुछ अलग है मैं उसको लिग देता हूं कि यह रहा वांठाब समिकरन यह लॉग डी लॉग एक बटा डी टी बराबर देल्टा इपर आर्टी स्क्वार तो यह समिकरन कहां देखने को मिलेगा आंगी मिश्य से निकालेंगे अब दिखर कि लॉग का बाती ही खत्म होता के क्या है तो के बता देता हूं मैं यह वेग इस्तिरांग आर में जो रहता है न वेग में और बराबर के वही क्या है टी क्या है इन एल्टा इस उर्जा में बदल जाता है यानि यह अभी आंब ने समिकर इसमें क्या था K बराबर E ना A A P P Power Minus यह बटारती था यह वही तिल्टा-E ही बन जाएगा इसक्रियां उल्चा उप क्या करेंगे इसका सम्माकलन करेंगे समीकन डीटी क्यों इधर भेज़ेंगे और दोनों तरपिस का सम्माकलन करेंगे तो डीटी यहां पर है इसको इधर बेज देते हैं तो यहां पर हमने डीटी को इधर भेज दिया अब दोनों तरफ हम समाकलन करेंगे एक बात याद रहे यह आप टी देख रहे हैं ताइम नहीं है तापमान है क्यों आरे इसमीकरण से संबंद बताने के लिए सब्सक्राण दिया गया तो यहां पर दोनों तरफ समाकलन करने पर क्या होगा वह इसा डिजैन लेंगे समाकलन का चैनल लेंगे तो देखिए यहां पर टी स्क्वैर है तापमान में ही परिवर्थन हो रहा है यह सब निया ता यहां पने लिख दिया दोनों तरफ समाकलन करने पर यह रहा समाकलन का चिन इसको आमने बाहर निकाल दिया T को मैंने उपर कर लिया T का माइनस पावर दो हो गया अब इसको हल कैसे करते हैं यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ तो D X का समाकलन क्या होता है X होता है D के साथ जो भी जुड़ा जाता है तो यह समाकलन होता है D X का समाकलन और फिर X पे पावर याण D X का समाकलन क्या होता है X पे पावर याण प्लस वन बटा N प्लस वन हो जाता है इस बात को याद रखिएगा साथ से मैंने बता दिया अब वही बहुँडा फर्मूला लगेंगे यहाँ पे dx है यानि x का काम यह कर रहा है तो यह आ जाएगा यानि कि log e के आ गया बराबर यहाँ पे t पे power minus 2 है यानि x का काम t कर रहा है और power n है minus 2 क्या हो जाएगा हल करते हैं डारेक्ट इसको लिख देंगे पहले डेल्टा e बटे r t पे power minus 2 प्लस 1 बटे minus 2 प्लस 1 हो जाएगा और एक बत और ध्यान दीजिएगा कि साथे साथ जब भी सामाकलन होता है तो एक नियतांग भी लिया जाता है तिक वो आप पड़े होंगे mathematics में कि नियतांग क्यों लिया जाता है लेकिन यहां पर सी नहीं होगा यहां पर हो जाएगा लौग ई ए ए क्या है अबरिति गुनक कि कोई अभी किरिया क्याणों कि इतनी बारापस में चक्कर कर रहे हैं संगट संक्या तो यह भी साथ साथ में रहता है नियतांग के रूप में अब अब देखिए क्या होगा अधार होता है अधार और जो अधार आगये उसका घ्लस छता है कि इसके बारे में मैंने अधिया 23 में डिटेल में पता है इस पल्य Epiす तो फिर वोन बेटा टी हो जाएगा नीचे टी आ जाएगा अब प्लस लॉग ई बेस ई लॉग बेस ई ए अब यहां पर आज दस आपने देखा होगा कई कई बार दस लिखा रहता है तो वह आधार होता है मतलब कुछ इस परकार है मैं आपको समझाता हूं तो यहां पर मैं आपको समझा देता हूं कैसे माली जिए दो पर पावर पांच लिखा है इसको आप लोग के रूप में कैसे लिखेंगे इसको आप लोग के रूप में इस परकार लिख सकते हैं लोग बेस टेन दू पांच जो आधार होता है वो इसके लोग के निछ लिखा जाता है जो में पावर अधार वो यह आप दिए जाता है ठीक आफिक और यही निकालना है या हां दूंद का निकालना है तो बेस कितना लिया गया अगर मालेजे गैई अंटि लोग 5 का ही हमें निकालना है अब एस दू लिया गया है तो यह हो जाएगा दो पे पावर 5 अब अब इसको लॉप में इस्तर लिख सकते हैं एंटि लोग के रूप में भी आप इस थर लिख सकते हैं एंटि लॉप में एक दूसरे से जुड़े हुए लिए तो यह तरीका है लिखने कहारा समझने यहां पर जो e लिया गया है वो अधार है यह उसका घात है जब दुनों समान रहता है तो कटके एक आता है जिसे 10 लॉग 10 का मान एक होता है क्योंकि 10-10 कट जाता एक आता है और अब क्या करेंगे आंगे इसको इधर भेज़ें क्योंकि यह यह बराबर माइनस डेल्टा ए ए बटा आर्टी लोग ए माइनस लोग भी बराबर क्या होता है यहां पर बता देता हूं लोग एक्स माइनस लोग y बराबर होता है log x बटा y base में कुछ भी हो सकता है a b यहाँ पे लिग देता हूँ base में यहाँ पर e हो सकता है a हो सकता है कोई भी संख्या हो सकती आदार में तो क्या हो जाएगा log e k बटा a बराबर माइनस जलता e a e बटा में rt अब वही मैंने बताया कि जो आधार रहता है वही अब इसको antilog करेंगे इसको log है तो इधर बेजेंगे तो antilog हो जाएगा तब समझेगा या k बटा a बराबर antilog माइनस दिल्टा e बटा rt अब जो भी संख्या होता है हम उसका antilog करते है तो जो आधार होता है वह पूरा आधार बन जाता है नीचे जो यह होता है यह जो संख्या आ रहा है वह उसका घात बन जाता है मतलब यहां पर हमने समझाया ना कि एंटी लोग जब हम इसको निकाल रहे हैं तो जो दो है आधार मिल जा गया यह यह पूरा आधार बन जाता है जो संख्या है वह उसका घात बन जाता है मतलब इस तरह समझीए कि लोग मान लिजए हमें लोग 10 का तस यहां पर 32 ंफे निकाल ला है इसका एंटी लोग 32 22 कि तो कैसी निकालेगे जो आधार हो वही आधार बंझायगा पूरा आये 32 हो यही हमारा आंसर ओभ जाएगए तो वही वाला काम यहां पर हुआ है जो आधार है वो आंदिलोग का पार जाता है अब एक को इधर भेज़ देंगे तो यह इधर भेज़ देते हैं तो कि बराबर एक पावर माइनस यह बटा आर्टी मिल जाएगा और डेल्टा-ई को यह लिखे देंगे शक्रियन उल्जा है और हमारे संबंद मिल जाएगा आंगे देखिए तो यहां पे हमने लिख दिया कि यह बराबर एक पावर माइनस यह पटा आर्टी यह क्या है तो डेल्टा-ई यह के बराबर होता है यही शक्रियन उल्जा होता है तो डेल्टा-ई के जब आप यह रख दिया गया क्यूंकि उपर जो हमने आरहने समीकरन दिखा था वहां पे यह था ना डेल्टा यह नहीं था इसलिए दोने की चीज़ें अभी यह क्या है यह श्रमिकरन तो वेग इस्तिरांग शक्रियान उर्जा और तापमान में एक मात्रात्मक सम्बत है अब जितना मात्रा दिया है कितना मात्रा में किस टेमप्रेचर पर निकालना चाहते हैं पूछ सकता है कि शक्रियान उर्जा और वेग इस्तिरांग में संबंद स्थापित करें या शक्रियान उर्जा और तापमान में संबंद स्थापित करें तो यह वाला पूरा आपको प्रूप करना हो जाएगा तो लिख देते हैं कि एक संबंद है यहां पर लिख देंगे यह वी अध्यारा लायन कि भीया से पूशिकता है कि भी इस्तिरांक और ताफमान में महत्राकमक संबंद किसे वी पूशे आपको यही प्रूब करना है और अब हम अरनेयस को उधारण द्वारत समझेगे तो है अब हम लोग न नियास के अनुसार जोगी किरिया कैसे होगी ति यब किरिया तब होगी जब हैट्रोजन काणू और अपस में थक्क करेंगे और बीच में मद्यवर्ती निर्मान करेंगे यानी कि हैस्क्राइच रहा है टू न aesthet olvad rain a hi और वो आपस में एक बीच में मध्यवर्ति बनाएंगे तब जाके हैस आई है आपस में जुड़ेगा तब जाके टू एचाई बन जाएगा यह पूरा नियाब है इसको मैं लिख देता हूँ यहां पर लिखा हमने कि आरहनियस के अनुसार यहां अभी किरिया तब हो सकती है जब हाइड्रोजन का एक अडू आयोडिन के एक अडू के साथ शंगट कर आस्थाई मध्यवर्ति का विर्चन करें यह जो बीच में बनेगा मध्यवर्ति वह आस्थाई होगा आस्थाई का मत प्लस थोड़े समय के लिए बना है फिल खतम हो जाएगा और यहां मध्यवर्ति बहुत कम समय तक रहता है मतलब वही आस्थाई मतलब बहुत कम समय तक और क्या होता है तूट कर हैड्रोजन आयोडाइट यानि हैचाई के दू आरू बना देता है इसको इस प्रकार समझें है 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 हाईड्रोजन है के बीच में एसिंगल प compelled यह बाधर यह बॉंद टूटेगा यह ऐड्रोजन के बीच में यह इंदवित बंधन टूटेगा र किसके बीच बंदन बनेग है इसके बेस बंदन बनना पर तो क्या बन जाएगा यह है यह बंदन पूरी तर से तूट गया यहां पर है और है यहां पर यह क्या है अभीकारक कि यह बीच में बना यह क्या है मध्यवर्ती और यह क्या है उत्पाथ यह अरहईएंष कै अनुसार कि कोई भी विकरिया में जो उत्पाथ बनता है वो पहले बीच में मध्यवर्ती बनता है याणि सवी बंदन तूर्टे है फिर एक मध्यवर्ती बनाते है तब जाके वो मद्यवर्थी आपस में जुड़कर एक नए अडू का निर्मान करते हैं अब यहाँ पर जो मद्यवर्थी है इसको सक्रिय संकुल कहा जाता है सक्रिय संकुल यूँकि यह सक्रिय होता है तुरंत अभी क्रिया करके निवत्पाद बना लेता है इसको बनने के लिए हमें उर्जा देनी परती है एक आवस्यक उर्जा अब उसको उर्जा को कहा जाता है शक्रियान उर्जा यही सक्रिय संकुल है इसको शक्रिय बनाने के लिए जो उर्जा दिया वो हो गया शक्रियान उर्जा यहाँ पर लिख देते हैं पहले यहां पर हमने लिख दिया मद्यवर्थी जिसे सक्रियर संकुल भी कहते हैं कि बनने के लिए अवसे खुर्चा को सक्रियान उल्जा कहते हैं मिं एक अर्पिस का परिभासा है तो इसे सक्रियान उल्जा ही हमारा मैं टॉपिक Heb जिसको अगरे वीडियो में पढलेंगे आपन. यहां इस वीडियो में इतना ही है सांपुक्या और क्यों की आर्रेनियस का संहिकरन क्या है उसका उत्पत्तीक है सोता है इसना पता दिए हमने मेन जो टीजी आमना वो हैcem Lula उसके बारे में अग्लार वीडियो में जाने एतना ही रैंद अग्ले आ मेहाँ बारेन रान देते हैं इसके कुछी नमेरटर में रहे हैं। यह राजने सब्सक्राइब करें तो इसलिए अगले वीडियों तो मिलते हैं अगले वीडियों लानिवार